Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। यहाँ पर मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, एक वीडियो आज की डेट में ऑलरेडी आ चुकी है, इस वीडियो को जाके देखिए। ओके, यहाँ पर आपका पैसा अच्छा खासा बनता हुआ नजर आएगा। और इस वीडियो में हम बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक्स की जो कल खुलते ही साथ UPPER CIRCUIT जाता हुआ दिखाई दे रहा है मुझे। छोटा सा स्टॉक्स है, PENNY STOCKS है, तो अपने रिस्क रिवॉर्ड रेशो को देखते हुए ही यहाँ पर इन्वेस्ट करने की सोचिएगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इस तरीके की वीडियो डेली बेसिस से मिलती रहे। बाइंग सेल रिकमेंडेशन है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर कुछ लीजिए और सेल करिए। यहाँ पर अगर बात करें इस पर्टिकुलर नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आप हमारी फाइनेंशियल सर्विसेज और इस तरीके के स्टॉक्स चाहते हैं तो यहाँ पर INVESTFOREVER इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हम बात करते हैं आज के स्टॉक्स के रिलेटेड जिसमें आपको एक अच्छा खासा पैसा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अच्छे खासे यहाँ पर आ, क्यों पैसा बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पर UPPER CIRCUIT में शेयर जाएगा और यहाँ पर आपको अच्छा खासा पैसा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर रिजल्ट आए हैं आज की, आज की डेट में इस पर्टिकुलर स्टॉक्स के। यहाँ पर ये इस क्वार्टर के रिजल्ट है, ये लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट है और ये लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर के रिजल्ट है। तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन या टोटल इनकम पे हम आ जाते हैं सीधे, तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि 276.35 टोटल इनकम हुई है। ओके, ये लैक्स में भी हो सकती है, करोड़ में भी हो सकती है, यहाँ पर देने रखा लैक्स में ही हो गया I think. और ये क्योंकि छोटी कंपनी है। और 16.25 इससे पहले 209। तो अगर बात करेंगे क्वार्टरली बेसिस पे तो क्वार्टरली बेसिस पे इनकम में काफी बड़ी जंप है और ईयरली बेसिस पे ही देखेंगे तो भी यहाँ पर जंप है। तो कंपनी ने yearly as well as quarterly base पे यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर जंप लगाया और मुझे ये शेयर अब यहाँ पर डबल जाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा देखिए टोटल एक्सपेंस की, तो टोटल एक्सपेंस भी उसी तरीके से होते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, तो यहाँ पर देख सकते हैं 0.00, मतलब यहाँ पर purchase of stocks in trade, तो यहाँ पर स्टॉक्स ऑफ ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया है इतना। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे टोटल एक्सपेंस है 239.5, इससे पहले 11 था, इससे पहले 183 था। तो ईयरली क्वार्टरली बेसिस पे एक्सपेंस ही बढ़ा है। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, मतलब टैक्स देने से पहले, तो 36 है, इससे पहले 5 था, इससे पहले 25। और टैक्स एंड ऑल सब कुछ देने के बाद जो नेट प्रॉफिट हमारे हाथ में आता है अगर उसे देखेंगे तो 27.57 यहाँ पर है प्रॉफिट, इससे पहले 3 था, इससे पहले 19.38। तो क्वार्टरली बेसिस पे देखेंगे तो काफी बेहतरीन जंप है, लगभग 9 टाइम्स जंप है। और ईयरली बेसिस पे भी देखेंगे तो 1.5 टाइम्स यहाँ पर जंप दिखाई दे रही है। तो कंपनी ने ईयरली और क्वार्टरली बेस पे अच्छी खासी यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि यहाँ पर हमें ईपीएस में भी दिखाई देगा। इसका ईपीएस अगर आप देखेंगे तो 0.67 का यहाँ पर ईपीएस है और इससे पहले पॉइंट टेन था, इससे पहले 47 पैसे का ईपीएस था। तो ईयरली क्वार्टरली बेस पे कंपनी ने एक अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्म करके दिखाया। और कंपनी का नाम क्या है, कंपनी का नाम मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ऊपर जाएंगे हम तो यहाँ पर दिखाई देगा AVI POLYMERS लिमिटेड, इस कंपनी का नाम है। अब हम इस कंपनी के बारे में थोड़ा सा जानेंगे। तो AVI POLYMERS की अगर हम बात करेंगे तो कंपनी करती क्या है, कंपनी करती है यहाँ पर केमिकल्स में ट्रेडिंग।
मतलब यहाँ पर देखेंगे business of wholesale trading of chemicals, मतलब यहाँ पर होलसेल केमिकल्स को यहाँ पर ट्रेड करती हुई कंपनी दिखाई देती है। यहाँ पर इस कंपनी के रिलेटेड यहाँ पर जानेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी कंपनी के बारे में एक बार जाइए, जाके एक बार देखिए इनके प्रोडक्ट्स के बारे में देखिए। Chemical division, dye intermediation division, detergent, polymers division, water treatment chemicals ये बनाती, मतलब ये ट्रेड करती हुई होलसेल में ट्रेड करती हुई दिखाई देती है कंपनी। इसके अलावा कंपनी की मार्केट कैप की बात करें तो 16 करोड़, मतलब आपको दिखाई दे रहा है मार्केट कैप 16 करोड़ रुपए की मार्केट कैप है, ज्यादा बड़ी कैप कंपनी नहीं है। तो कंपनी किस तरीके से हो सकती है वो आप समझ सकते हैं। कंपनी यहाँ पर छोटी सी PENNY STOCKS, जो PENNY STOCKS की बात करते हैं ना और मल्टीबैगर PENNY STOCKS की बात करते हैं, वो ऐसे ही PENNY STOCKS होते हैं, इस चीज को याद रखिएगा। 44 के पी पे यहाँ पर मिल रहा है, ओके, ना ज्यादा महँगा कहूंगा ना ज्यादा सस्ता कहूंगा। आरओसी की बात करें तो 10 का आरओसी, आरओई यहाँ पर 8 का है और डेट फ्री कंपनी है। तो यहाँ पर देखिए positive points, debt free company है, स्मॉल यहाँ पर कंपनी है, रिजल्ट अच्छे खासे आते हुए दिखाई दिए हैं। एज वेल एज यहाँ पर देखेंगे तो स्टॉक का प्राइस लगभग चालीस रुपए के आसपास है और लगभग सिक्सटी रुपीज से यहाँ पर शेयर यहाँ पर चालीस रुपए पे आके गिरता हुआ दिखाई दिया है और अपनी बुक वैल्यू से लगभग 4 टाइम्स ये यहाँ पर ज्यादा ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से 2021 में ही ये शेयर चार रुपए पे चल रहा था और ये कितना हाई बना के आया, ये बना के आया फिर सिक्सटी रुपीज के आसपास, और उसके बाद एक अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है। बट यहाँ पर लास्ट टाइम UPPER CIRCUIT लगा था, तो शायद यहाँ पर आपको मौका मिले या ना मिले, दोनों देखते हैं। तो यहाँ पर क्या करना है वो हम चार्ट देख के बात करेंगे। यहाँ पर इसके रिजल्ट देखते हैं तो कंपनी देखिए धीरे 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 यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही थी। और इस बार के जो रिजल्ट थे, ओके, ईयरली बेसिस पे जो हम यहाँ पर कर, कर रहे थे चेक, तो वो भी यहाँ पर अच्छे खासे होते हुए दिखाई दे हैं। और नेट प्रॉफिट की बात करें वो भी यहाँ पर yearly basis as well as quarterly basis पे कंपनी ने अच्छे खासे यहाँ पर रिजल्ट पेश करके हमें यहाँ पर दिखाया है। इसके अलावा यहाँ पर बात करेंगे ईयरली बेसिस पे, तो यहाँ पर ईयरली बेसिस पे भी देखिए कंपनी धीरे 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 यहाँ पर अपना आपको परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही है। दो हज़ार छह में जो यहाँ पर कुछ भी नहीं था, ओके, दो हज़ार चौदह की बात करें पचानवे लाख का यहाँ पर सेल्स हुई थी। अभी की बात करें तो कंपनी पिछले बारह महीने में चार लाख चार करोड़ की सेल्स कर चुकी है। तो कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर माइलस्टोन्स टाइप में कह सकते हैं, छोटी कंपनी है, बहुत अच्छा यहाँ पर परफॉर्म कर रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें जो घाटे में चल रहा था यहाँ पर प्रॉफिट में आया और कंपनी धीरे धीरे अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा बैलेंस शीट में जाते हैं और रिजर्व्स देखते हैं तो कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पर कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी है। यहाँ पर देखेंगे रिजर्व्स नेगेटिव है, बट बोरोइंग की बात करें वो भी यहाँ पर जीरो है। कंपनी का रिजर्व्स नहीं है, छोटी कंपनी है, बट यहाँ पर कंपनी की बोरोइंग भी कुछ नहीं है। और यहाँ पर कैश की बात करें तो कंपनी के पास कितना कैश पड़ा है, कंपनी के पास ज्यादा कुछ कैश है नहीं, दस हजार के आसपास, यहाँ पर एक लाख के आसपास कैश पड़ा है। इसके अलावा जो भी पैसा आता है यहाँ पर बुक में दिखाई देता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स की बात करें, आरओसी यहाँ पर जो नेगेटिव में थी वो धीरे धीरे यहाँ पर सुधरती हुई नजर आ रही है और अच्छा खासा टेन के आरओसी पे कंपनी आ गई है।
अब देखिए यहाँ पर कुछ चीजें यहाँ पर दिखाई देगी। प्रमोटर्स की होल्डिंग, प्रमोटर्स की होल्डिंग कंटिन्यूअस यहाँ पर घट-, घटती हुई दिखाई दे रही है और अभी लगभग 28% के शेयर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि पब्लिक के पास 57% से यहाँ पर सेवेंटी, 72% के आसपास की यहाँ पर होल्डिंग आ गई है। बट यहाँ पर आप एक चीज यहाँ पर जाके क्लिक करेंगे, पब्लिक में जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कुछ चीजें। यहाँ पर देखिए बड़े-बड़े कुछ लोग हैं, ओके, उन्होंने यहाँ पर किस तरीके से हिस्सेदारी ले रखी है वो आप यहाँ पर देखिए। और इसे आप यहाँ पर काउंट करेंगे ये सारी की सारी हिस्सेदारी, तो लगभग ये 60 प्लस यहाँ पर परसेंट की हिस्सेदारी बन-, बनती हुई दिखाई देती है। तो केवल 9 10 11% की हिस्सेदारी ही पब्लिक के पास है, पब्लिक का ज्यादा शेयर नहीं है। तो ये चीज आपको यहाँ पर समझनी होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी में कि कौन-कौन यहाँ पर लोग हैं, तो इस तरीके से यहाँ पर आप एक बार चेक कर सकते हैं इनके प्रमोटर्स कौन है। इसके अलावा यहाँ पर आप आ जाते हैं चार्ट पैटर्न की तरफ। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस ऐसे जो स्टॉक्स होते हैं, जो छोटी कंपनी के स्टॉक्स होते हैं, उनमें UPPER CIRCUIT बहुत जल्दी लगता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट टाइम इसमें UPPER CIRCUIT लगता हुआ दिखाई दिया, शेयर यहाँ पर नीचे गया। और मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर अब आपको या हमें या किसी को भी यहाँ पर मौका मिलेगा इस पर्टिकुलर स्टॉक्स में पार्टिसिपेट करने का। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी शेयर यहाँ पर जिस तरीके के रिजल्ट पेश कर रहे हैं, तो कल की डेट में यहाँ पर ओपन होते ही साथ ये शेयर आपको UPPER CIRCUIT में जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इस शेयर की तरफ ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो इनक्रेडिबल वॉल्यूम है और ये शेयर अगर ऑपरेटर खेल खेले और ये शेयर को यहाँ पर गिरा देते हैं, याद रखिएगा अगर ये शेयर को गिरा देते हैं, लोअर सर्किट लगा देते हैं, तो बाइंग करने की कोशिश करिएगा, थोड़ा सा अमाउंट ही बाइंग करिएगा। और यहाँ पर ऊपर ले जाकर फिर गिराते हैं तो भी यहाँ पर बाइंग करने की कोशिश करिएगा। इसे अपने वॉच लिस्ट में रख लीजिए। ये शेयर अच्छा खासा शेयर है और यहाँ पर आपके पैसे को डबल करता हुआ दिखाई दे रहा है। सबसे पहले अगर टारगेट की बात करें तो यहाँ पर ऐसे शेयर ही आप देख रहे हैं कि UPPER CIRCUIT में चलते चलते अच्छे रिटर्न देते हैं। तो यहाँ पर अगर सिक्सटी रुपीज तक भी ये शेयर जाता है, जो कि मुझे लगता है चला जाएगा, तो यहाँ पर आपके पैसे हाफ तो होते हैं, फिफ्टी परसेंट का टारगेट तो आ ही रहा है, बट यहाँ फिफ्टी परसेंट पे ये चीजें नहीं रुक रही। यहाँ पर आप देखेंगे UPPER CIRCUIT लग लग के लग लग के शेयर शायद यहाँ पर आपको डेढ़ सौ दो सौ रुपए तक जाता हुआ दिखाई दे और एक अच्छे खासे पैसे आपके यहाँ पर बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो I will try to, uh, buy these shares. Okay, यहाँ पर देखते हैं कल की डेट में क्या होता है। UPPER CIRCUIT में ही यहाँ पर फाइव परसेंट के उसमें देख के यहाँ पर इन्वेस्ट करना होगा। सुबह सुबह मॉर्निंग में नाइन से जो नाइन सेवन तक हम ऑर्डर प्लेस करते हैं उधर ही हमें ऑर्डर प्लेस करना होगा दे। और यहाँ पर मिलने की कोशिश करिए, अगर ये शेयर मिलते हैं तो उसे अच्छे खासे रिटर्न भी यहाँ पर मिलते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। इस कंपनी का नाम नोट कर लीजिए, AVI POLYMERS इस कंपनी का नाम है। UPPER CIRCUIT में चलती है, जब भी यहाँ पर चलेगी UPPER CIRCUIT में चलेगी, गिरेगी तो भी यहाँ पर लोअर सर्किट लगा के गिरेगी। तो यहाँ पर आपको एग्जिट की भी रणनीति अपनानी पड़ेगी और एंट्री की भी आपको एग्जिट, एंट्री एग्जिट दोनों यहाँ पर अपने हिसाब से ही यहाँ पर खेल खेलना पड़ेगा, अपने दिमाग का यूज करना पड़ेगा।
आपको कितने परसेंट के रिटर्न चाहिए उसके हिसाब से यहाँ पर ट्रेड करिएगा। बाकी रिजल्ट एकदम बेहतरीन आया है, कंपनी यहाँ पर बेहतरीन नजर आ रही है, केमिकल से रिलेटेड कंपनी है और अच्छे खासे यहाँ पर रिटर्न दे सकती है। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, जितना हो सके सपोर्ट करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए और हमारे इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर हमारी फाइनेंशियल सर्विस चाहिए। So thank you so much, God bless.